दोस्तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले है मचली कब खाना चाहिए? मचली के साथ क्या क्या नहीं खाना चाहिए? क्या मचली के साथ दूद पीना चाहिए या नहीं? ऐसे ही और भी कई महत्तकून जानकरिया इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं. इस वीडियो केकिस राज्य में सबसे ज़्यादा मचली खाये जाते हैं इसके जवाब कॉमेंट में ज़रू बताए दोस्तों मचली खाने में जितना स्वादिश्ट होते हैं हमारे सिहत के लिए उतना ही फाइंदिमन होता है मचली में कई ज़रूरी भिटमिन्स और पोसक तत्व होते हैं सरीर की कई ज़रूरतों को पूरा करने में इनका एहम योगदान होता है इसके अलावा आखों की सेहत के लिए भी मचली काफी असरदार होता है मचली में लोव फैट होता है जिससे कोलेस्टेल की मात्रा बढ़ने नहीं पाते इसलिए मचली खाना चिकन और मटन ख करते हैं और आप एक मासाहरी है तो आपके लिए मचली प्रोटीन का एक अच्छा सोर्स है क्योंकि 100 ग्रम मचली में 20-22 ग्रम प्रोटीन मिल जाते हैं एक स्टड़ी में एक आ गया है कि जो पूरुस मचली खाने के साथ-साथ अच्छा आहार जैसे फल और दूसरी हिल्दी की चीजों का सेवन करते रहते हैं उनके स्पाम हिल्दी होते हैं दोस्तों आपकी जानकरी के लिए बता दे एक स्वास्थ इंसान को हपते में दो बार से जादा मचली का सेवन नहीं करना चाहिए मचली में होता है ओमेगा 3 फैटी असिड जो दिमाग को तेज करता है और स्मडन सक्ति को बढ़ाता है जो लोग मचली नियमित रूप से खाते हैं उनके स्किन में अलग ही चमक होता है उनके बाल भी काले लंबे और घने हो जाते हैं मचली में होता है बिटामिन D जो हड़ियों को स्वास्त रखने और हड़ियों के विकास के लिए कैल्सियम के अवसोसन में फाइदिमन होता है कौन सा मचली नहीं खाना चाहिए 2019 के एक रिपोर्ट में ये बात सामने आई थी कि अंद्रप्रदेश से आने वाले मचलीयों में बड़ी मात्र में फॉर्मालिन का प्रयोग किया जाता था ताकि मचलीयों को जादा दिन तक सुरक्सित रखा जा सके लेकिन फॉर्मालिन हमारे हेल्द के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है इससे कैंसर होने का रिस्क रहता है इसलिए मचली खरिदने से पहले इस बात पर गौर जरूर करे तो दोस्तों चलिए अब हम जानते है मचली के साथ क्या क्या नहीं खाना चाहिए नमर वन दूद मचली के साथ दूद पीना बहुत ही खतरनाक होता है आईडवेट के मताबिक मचली के साथ दूद पीने से सपे दाग जैसे बिमारी की सिकायत हो सकते है दोस्तों ये बिमारी आपको एक दो दिन में नहीं होगी अगर आप रेगुलर मचली और दूद का सेवन करते हैं तो आपको ऐसा हो सकता है नमबर दो दही मचली के साथ दही कभी नहीं खाना चाहिए बहुत से लोग मचली बनाने की ग्रेवी में दही का इस्तिमाल करते हैं लेकिन दही को ना ही अलग से खाना चाहिए और ना ही मचली से बनी डीस में इस्तिमाल करना चाहिए ऐसा होता है कि दही का तासिर ठंडा होता है और मचली का तासिर गरब होता है ये दोनो food combination हमारे पेट के लिए अच्छा नहीं है मचली खाने के बाद कभी भी आईस क्रिम नहीं खाना चाहिए क्योंकि ऐसा करने से तोचा और पेट से संबंदिर बिमर्यों का सामना करना पर सकता है नमबर चार चाई और coffee जादा तल लोगों को खाना खाने के बाद चाई या कौफी पीने की आदत होते हैं लेकिन अगर आपने खाने में मचली से बनी कोई डीस खाई है तो चाई या कौफी पीने से बचना चाहिए क्योंकि ये दोनों चीजे दूद से बनी हुई होते हैं और इनका सेवन अमारे स्वास्त के लिए नुकसा दायक साबित होता है नमबर पांच, मिठाई खाने के बाद कुछ मिठा खाने की आदत जादतल लोगों में पाए जाते हैं लेकिन आयडवेट के मुताविक मचली खाने के बाद दूद या दूद से बने हुई चीजे खाने से तोचा से संबन्मित बिवर्यों का सामना करना पड़ सकता है तो दोस्तों आपने जाना कौन-कौन से चीजे आपको मचली के साथ नहीं खाना चाहिए दोस्तों आपके मन में ये सवाल जरूद उठ सकता है तो फिर मचली खाने के कितने समय बाद दूद पीना चाहिए दोस्तों मचली खाने के कम से कम 5-6 घंटे बाद ही दूद पीना चाहिए जब हमारे पेट में मचली सही से डाइजेस्ट हो जाए तब हमें दूद पीना चाहिए उससे आगे हमें दूद नहीं पीना चाहिए दोस्तों अगर आपको हमारे ये वीडियो अच्छे लगे तो इस वीडियो को लाइक जरूर करे और इस वीडियो को अपने दोस्तों और फैमली के साथ सेर जरूर करे दोस्तो अगर आपने अभी तक हमारे इस यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद मोडिफिकेशन बिल को और जरूर कर लेना तो दोस्तो तब तक के लिए टेक केर बावाए